Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे कल के सेशन में nifty एंड banknifty क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। सो ये nifty का डेली चार्ट है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा nifty ने एक बॉक्स रेंज का ब्रेकआउट दिया है। 16,000 के लेवल के ऊपर मेजर ब्रेकआउट हो सकता है। ये मैंने आपको लास्ट तीन चार वीडियो में पहले भी मैंने आपको बताया था। काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट हुआ और काफ़ी अच्छी रैली हमें देखने मिली। जिस लेवल से ब्रेकआउट दिया है ये लेवल सपोर्ट का काम कर सकता है 16,100, 16,000 का लेवल। और ये रैली बहुत सारे लोगों ने मिस किया था क्योंकि एक ही दिन में 220 पॉइंट्स का मूवमेंट आया था। अब कोई भी अगर डिप आया 16,100 या 16,000 के आसपास तो जिन लोगों ने ये रैली मिस किया है वो यहाँ पर बाइंग पोजिशंस बनाने के लिए आ सकते हैं। और जिन लोगों का शॉर्ट पोजिशंस फंसा हुआ है वो 16,100, 16,000 के लेवल के आसपास अपनी शॉर्ट पोजिशंस को स्क्वायर ऑफ करने के लिए देखेंगे। तो कोई भी डिप मिलता है 16,100 के आसपास काफ़ी अच्छा बाय रहेगा। स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करना चाहिए 16,000 के नीचे और ऊपर में 16,400, 16,500 पोजिशनल टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इंट्राडे डिप आपको यूज करना है बाइंग पोजिशंस बनाने के लिए। 16,100 के आसपास nifty काफ़ी अच्छा बाय रहेगा। ये nifty का 15 मिनट का चार्ट है और यहाँ पर आपको एक रेंज दिख रहा होगा। ये जो स्विंग हाई बनाया है, अब ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कल के सेशन में गैप अप ओपनिंग होता है 16,350 या 16,300 के ऊपर ओपनिंग होता है और 15 मिनट के चार्ट पे ग्रीन कैंडल क्लोज होता है 16,300 के ऊपर, तो भी आप बाइंग पोजीशंस बना सकते हो एग्रेसिवली 16,450, 16,500 तक के इंट्राडे टारगेट के लिए। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा nifty में ये लेवल के आसपास गैप सपोर्ट भी है, तो 16,100 का जो लेवल है वो काफ़ी अच्छा बाइंग एरिया हो सकता है। तो वहाँ पर आपको डेफिनेटली बाइंग पोजीशंस बनानी चाहिए। और अगर गैप अप ओपनिंग होता है 16,300 के ऊपर तो भी हम लोग बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे। ये banknifty का डेली चार्ट है और banknifty आपको दिख रहा होगा यहाँ पर इसने फॉल्स ब्रेकआउट दिया है। ये रेजिस्टेंस इसने क्रॉस किया, सस्टेन नहीं हुआ, इमीडिएटली रेड कैंडल इसने बना दिया है। अब कल के सेशन में 35,700 ये लेवल पे ध्यान देना, अगर ये लेवल ब्रेक करता है तो 200-300 पॉइंट का फॉल हमें और देखने मिल सकता है। 35,500 तक भी banknifty आ सकता है। banknifty थोड़ा सा वीक लग रहा है कंपेयर टू nifty. banknifty में बड़ा अप मूव हमें 36,000 के लेवल के ऊपर ही देखने मिल सकता है। तो अगर आपको बाइंग करना है तो 36,000 के ऊपर 15 मिनट के चार्ट पे ग्रीन कैंडल क्लोज होने देना, उसके बाद आप बाइंग पोजीशंस बना सकते हो। बट कल के सेशन में आपको 35,700 के नीचे शॉर्ट पोजीशंस पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। ये banknifty का 15 मिनट का चार्ट है और यहाँ पर आपको banknifty ने सपोर्ट लिया, इसी लेवल के आसपास आपको दिख रहा होगा। अब ये एक रेंज बन चुका है 15 मिनट के चार्ट पे। 36,100 के ऊपर अगर निकलता है कल के सेशन में तो डेफिनेटली आपको बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। फिर 36,300।
36,500 तक भी जा सकता है banknifty. और अगर ये लेवल ब्रेक करता है 35,700 का तो ये गैप सपोर्ट तक banknifty आ सकता है 35,400 के आसपास। तो 200-300 पॉइंट के टारगेट के लिए हम लोग banknifty को शॉर्ट कर सकते हैं 35,700 के नीचे। लाइव Market में लेवल्स में कुछ भी चेंजेस रहा तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल में अपडेट कर दूंगा। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। टेलीग्राम चैनल में आपको ऑप्शंस बाइंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं, ऑप्शन सेलिंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं और कैश लेवल इंट्राडे ट्रेड्स भी मिलते हैं, जिसमें आप इंट्राडे में 2 से 3 हज़ार रुपया कमा सकते हो। और ये हमारे वेरियस कोर्सेज है, अगर आपको सीखना है तो आप हमारे कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हो। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। मोबाइल ऐप का भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.